नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, HSSC CET Qualify कैंडिडेटों के लिए बड़ी खुशखबरी हम कह सकते हैं या बड़ा धमाका कह लीजिए साथियों। पूरी इन्फॉर्मेशन विस्तार से इस वीडियो में आपको बताई जाएगी। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हरियाणा का विश्वसनीय चैनल जो सभी प्रकार की अपडेट आप तक रेगुलर पहुंचाता है। तो चलिए साथियों, अब देख लेते हैं हाई कोर्ट से सीईटी क्वालिफाई के लिए क्या बड़ा धमाका हुआ है। देखिए साथियों, सीईटी में लो मेरिट यानी कि कम नंबर वालों को क्यों न अंतरिम राहत दी जाए, यानी कि सभी को क्यों न दूसरे एग्ज़ाम में बैठने का मौका दिया जाए। उसके बाद देखा जाएगा साथियों क्या होता है, लेकिन अंतरिम राहत तो दे दी जाए सभी कैंडिडेटों को। पूरी खबर विस्तार से देखना बहुत ज़रूरी है। संयुक्त पात्रता परीक्षा पास लेकिन मेरिट में नीचे रहने वाले आवेदकों की पुनर्विचार याचिका पर सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट ने सरकार को नोटिस जारी कर पूछा कि क्यों न उनको अंतरिम तौर पर राहत दी जाए। हाई कोर्ट ने सरकार को 21 जून तक इस मामले में जवाब दायर करने का आदेश दिया है। यानी कि साथियों 21 जून तक सभी कैंडिडेटों को राहत दे दी जाए, एस इसके बारे में जवाब मांगा गया है एचएसएससी से, और 21 जून को एचएसएससी को जवाब दायर करना है। 12 मई को ग्रुप सी व डी के लिए बत्तीस हज़ार पदों के लिए, ये साथियों ग्रुप डी तो अलग विषय हो गया है, ग्रुप सी की बात की जा रही है कि जो ग्रुप सी की भर्ती है इसमें चार गुना आवेदकों को ही स्क्रीनिंग के लिए बुलाने के निर्णय वाली निर्णय को चुनौती देने वाली याचिका हाईकोर्ट ने खारिज कर दी थी साथियों, खारिज कर दी थी, ये बात एकदम सही है। उसके बाद पुनर्विचार याचिका दायर की गई और इसके इस फैसले पर पुनर्विचार का हाईकोर्ट से आग्रह किया गया। नवीन कुमार व अन्य ने याचिका दाखिल करते हुए हाईकोर्ट को बताया था कि हरियाणा सरकार ने ग्रुप सी पदों को भरने के लिए संयुक्त पात्रता परीक्षा लेने का निर्णय लिया था। परीक्षा में 50% अंकों को सामान्य श्रेणी और 40% रिजर्व कैटेगरी के लिए क्वालिफाइंग अंक तय किए गए थे। ग्यारह लाख बाईस हज़ार दो सौ आवेदकों ने इस परीक्षा के लिए पंजीकरण किया था और सात लाख तिहत्तर हज़ार ने परीक्षा दी थी। इसके बाद सरकार ने परीक्षा का परिणाम घोषित किया और दो लाख बानवे हज़ार साथियों इसमें जो प्रोविजनल रिजल्ट था उन कैंडिडेटों को हटाया जा रहा है। दो लाख बानवे हज़ार आवेदक को आवेदक इसमें सफल रहे थे, यानी कि टोटल तीन लाख सत्तावन हज़ार के लगभग जो आंकड़ा था वही आंकड़ा है। इसमें प्रोविजनल वालों का डाटा हटा के ये डाटा बताया गया था।
इसके बाद सरकार ने निर्णय लिया कि विज्ञापित पदों के चार गुना आवेदकों को ही स्क्रीनिंग के लिए बुलाया जाएगा। लेकिन साथियों, इसमें आगे बताया गया है कि एचएसएससी ने कहा है और ये रियल भी है कि पहले ही कैंडिडेट को बता दिया गया था कि ये प्रोसेस के तहत आगे की भर्ती होगी। याची ने कहा कि इस प्रकार नियमों को बदलकर परीक्षा पास करने वाले अन्य आवेदकों को वंचित करना उनके साथ न्याय है। परीक्षा पास करने वाले सभी आवेदकों को इन पदों के लिए मौका दिया जाए। हरियाणा सरकार ने इसका विरोध करते हुए कहा था, इस बात का विरोध किया गया और कहा था कि परीक्षा के लिए पंजीकरण करते हुए याचिकाकर्ताओं को नियमों के बारे में पूरी जानकारी दे दी गई थी। यानी कि जब ऑनलाइन आवेदन किए गए थे तभी ये जानकारी दे दी गई थी कि किस प्रकार से भर्ती की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी, यानी कि चार गुना बुलाया जाएगा। ये बात तो साथियों सही है कि उसी समय ये जानकारी दे दी गई थी। और सरकार को अधिकार है कि वे योग्य आवेदकों के चयन के लिए मानक तय करे। इस प्रक्रिया को अपनाने से भर्ती जल्दी होगी और अनावश्यक याचिकाओं से बचा जाएगा। इसके अलावा साथियों, अब न्यूज़पेपर में एक खबर आई है, उसी बेस के ऊपर ये वीडियो बनाया जा रहा है। फिलहाल अन्य सोर्स से इस प्रकार की कोई न्यूज़ नहीं मिली है। हाँ, इतना ज़रूर है कि जल्दी ही इस न्यूज़ को और वेरीफाई किया जाएगा और इससे अधिक अगर कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है वो इन्फॉर्मेशन भी आपके साथ शेयर की जाएगी। आखिरकार एचएसएससी को सीईटी क्वालिफाई को लेकर नोटिस जारी किया गया है या नहीं किया गया है, या इसके ऊपर क्या डिसीजन रहने वाला है, जो भी इन्फॉर्मेशन साथी और मिलेगी वो भी आपके साथ शेयर की जाएगी। फिलहाल ये वीडियो इस न्यूज़ के ऊपर ही आधारित करके बनाया जा रहा है। अन्य सोर्स से अभी तक और न्यूज़ हमें अपडेट नहीं हुई है, जैसे ही अपडेट होंगी वो भी आप तक शेयर कर दी जाएंगी। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।